हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तनवीर और आप देख रहे हैं Nerdy Saim. इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप Microsoft Office Pro Plus 2021 version को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। So without wasting any more time, let's get straight into the video. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें अपने कंप्यूटर पे ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको गूगल को ओपन कर लेना है। Then आपको आ जाना है सर्च बार में और यहाँ पे आपको टाइप करना है Office Customization Tool. Then आपको ये लिखने के बाद इंटर प्रेस करना है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट वेबसाइट मिलेगी Office Customization Tool की। Then आपको इस पर क्लिक करना है, जिससे यहाँ पे आपकी Office Customization Tool की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे दोस्तों आपका जो कंप्यूटर का आर्किटेक्चर है उसे सिलेक्ट करना है और आपको अपने कंप्यूटर के आर्किटेक्चर को पता करने के लिए विंडोज़ बटन पे राइट क्लिक करना है। Then आपको सिस्टम पे क्लिक कर देना है, जिससे यहाँ पे आपके कंप्यूटर की इंफॉर्मेशन आ जाएगी। यहाँ पे आपको सिस्टम टाइप में आपका आर्किटेक्चर मिल जाएगा। यहाँ पे जो लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा है 64 बिट, तो हम यहाँ पे 64 बिट को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपका 32 बिट है तो आपको यहाँ पे 32 बिट को सिलेक्ट करना है। Then आपको यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ऑफिस सूट का। तो यहाँ से आपको उस एम एस ऑफिस के वर्जन को सिलेक्ट करना है जिसे आपको डाउनलोड और इंस्टॉल करना है। तो अभी हमें यहाँ पे Office 2021 को डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है, तो हम यहाँ पे Office 2021 को सिलेक्ट कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप इसके साथ वीजियो को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ से वीजियो को सिलेक्ट कर लेना है। Then आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको प्रोजेक्ट का भी ऑप्शन मिलता है। आप यहाँ से प्रोजेक्ट को भी अगर इंस्टॉल करना हो तो सिलेक्ट कर सकते हैं। Then आपको यहाँ पे एडिशनल प्रोडक्ट का ऑप्शन मिलेगा, आप यहाँ से एडिशनल प्रोडक्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको सिलेक्ट द अपडेट चैनल का ऑप्शन मिलेगा, आपको इसे एज इट इज रहने देना है। Then आपको यहाँ से सिलेक्ट द वर्जन में लेटेस्ट वर्जन को सिलेक्ट कर लेना है। अब आपको नीचे आना है ऐप सेक्शन में और यहाँ पे दोस्तों आपको ऐप का एक बटन मिलेगा ऑफ करने का, आप इस तरह से इसे ऑफ कर सकते हैं। अब इससे होगा ये दोस्तों कि जब भी आप अपने कंप्यूटर में एम एस ऑफिस को इंस्टॉल करेंगे तो आपने यहाँ पे जिस भी ऐप को ऑफ किया होगा तो वो आपके एम एस ऑफिस के साथ इंस्टॉल नहीं होगा। तो अभी मुझे यहाँ पे इसे इंस्टॉल करना है तो मैं इसे ऑन रहने दूंगा। और अब दोस्तों यहाँ पे हमें नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है और नीचे आना है। यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट प्राइमरी लैंग्वेज का, तो हमें इस पर क्लिक करना है और यहाँ से हमें एक लैंग्वेज को सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट को सिलेक्ट कर लूँगा। और यहाँ से दोस्तों आप एडिशनल लैंग्वेज को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको एक पूरी लिस्ट मिलती है एडिशनल लैंग्वेज की। और यहाँ पे दोस्तों आपको एडिशनल प्रूफिंग टूल्स का भी ऑप्शन मिलता है, आप यहाँ से एडिशनल प्रूफिंग टूल्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। Then आपको फिर से नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको इस ऑप्शन को एज इट इज़ रहने देना है और नीचे आना है, इस ऑप्शन को भी आपको ऑन रहने देना है। Then आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। Then आपको फिर से नीचे आना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा Uninstall any MSI version of Office का। तो दोस्तों इससे होगा ये कि यहाँ पे जितने भी लिस्टेड एप्लीकेशन दिख रहे हैं, अगर आपके कंप्यूटर में ये पहले से इंस्टॉल होंगे तो उन सभी को ये ऑप्शन अनइंस्टॉल कर देगा। तो अब आपको इसे ऑन रहने देना है और नीचे आना है और यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको फिर से नीचे आना है और के को सिलेक्ट रहने देना है। देन आपको फिर से नीचे आना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर से आपको नीचे आना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब आपको पूरा नीचे आ जाना है। देन आपको फिनिश पे क्लिक कर देना है। देन आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है, जिससे यहाँ पे एक विंडो ओपन हो जाएगी और यहाँ पे आपको ऑफिस ओपन XML फॉर्मेट को सिलेक्ट करके ओके बटन पे क्लिक कर देना है। देन आपको यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेना है टर्म एंड कंडीशन लाइसेंस को। तो आपको चेक मार्क करने के बाद एक्सपोर्ट बटन पे क्लिक करना है। जैसे आपके कंप्यूटर में कॉन्फ़िगरेशन फाइल डाउनलोड होगी तो यहाँ पे आपको कीप पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी कॉन्फ़िगरेशन फाइल कंप्यूटर में डाउनलोड हो चुकी है। अब दोस्तों हमें फिर से अपने ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पे दोस्तों हमें टाइप करना है Office Deployment Tool. देन आपको इंटर प्रेस करना है तो यहाँ पे Office Deployment Tool की वेबसाइट मिलेगी, आपको इस पर क्लिक करना है, जिससे यहाँ पे आपकी Office Deployment Tool की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे आना है, देन आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है, जिससे Office Deployment Tool आपके कंप्यूटर में डाउनलोड हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा Office Deployment Tool है, डाउनलोड हो चुका है। तो अब हमें इस पर राइट क्लिक करना है, देन हमें ओपन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपके सामने एक छोटी सी विंडो ओपन हो जाएगी, यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है। देन आपको यहाँ पे ऑफिस के टर्म एंड कंडीशन लाइसेंस वाले चेक मार्क को चेक कर देना है। देन आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको उस लोकेशन को सिलेक्ट करना है जहाँ पे आपको आपकी XML फाइल चाहिए। यहाँ पे मैंने डेस्कटॉप को सिलेक्ट किया और मैंने यहाँ पे एक नए फोल्डर को क्रिएट कर लिया। अब हमें यहाँ पे इसका नाम टाइप करना है, तो आप यहाँ पे कुछ भी नाम टाइप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे Office 2019 टाइप करके ओके पे क्लिक किया तो हमारी सारी XML फाइल उस फोल्डर में एक्सट्रैक्ट हो गई है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा वो फोल्डर है जो हमने वहाँ पे क्रिएट किया था। तो मैंने इसे ओपन किया और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारी setup और कॉन्फ़िगरेशन वाली सारी फाइल्स हैं। तो मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन की सारी फाइल्स को परमानेंटली यहाँ से डिलीट कर दूंगा। और अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी setup फाइल सिर्फ बची हुई है। अब हमें अपनी कॉन्फ़िगरेशन फाइल पे आना है जो हमने Customization Tool के थ्रू क्रिएट किया था। तो हमें इसे कॉपी कर लेना है और यहाँ पे ले आकर के पेस्ट कर देना है। देन आपको यहाँ पे पेस्ट करने के बाद आ जाना है पाथ एड्रेस बार में और यहाँ पे आपको टाइप करना है CMD। CMD टाइप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इंटर प्रेस करना है, जिससे आपका यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा इस स्पेसिफिक लोकेशन के लिए जो यहाँ पे अभी ओपन है। आप दोस्तों यहाँ पे हमें MS Office को डाउनलोड करना होगा। तो हमें यहाँ पे एक कमांड को टाइप करना है। तो हमें यहाँ पे टाइप करना है setup, एक स्पेस टाइप करना है, फॉरवर्ड स्लैश टाइप करना है, देन आपको टाइप करना है डाउनलोड, एक स्पेस देना है और टाइप करना है कॉन्फ़िगरेशन।
देन आपको कॉन्फ़िगरेशन लिखने के बाद डॉट एक्स एम एल टाइप करना है। आप जैसे ही यहाँ पे एक्स एम एल टाइप करके इंटर प्रेस करेंगे तो आपके कंप्यूटर में एम एस ऑफिस डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे ऑफिस के नाम से एक फोल्डर बन जाएगा जिसमें आपकी एम एस ऑफिस की सारी फाइल्स डाउनलोड होंगी। तो हमें यहाँ पे वेट करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑफिस की यहाँ पे एक फोल्डर बन चुका है और इसमें हमारे एम एस ऑफिस की सारी फाइल्स डाउनलोड होंगी। और यहाँ पे जब हमारी डाउनलोडिंग कंप्लीट होगी दोस्तों तो यहाँ पे ये सेम लाइन प्रॉम्प्ट होके नीचे आ जाएगी। तो इसका मतलब ये होगा दोस्तों कि हमारे कंप्यूटर में completely M S Office download हो चुका है। तो हमें यहाँ पे वेट करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारी सेम लाइन प्रॉम्प्ट होके नीचे आ गई है, यानी कि हमारा एम एस ऑफिस हमारे कंप्यूटर में डाउनलोड हो चुका है। अब हमें इसे इंस्टॉल करना है तो हमें यहाँ पे फिर से एक कमांड को टाइप करना है। तो टाइप करना है setup, एक स्पेस देना है और टाइप करना है फॉरवर्ड स्लैश, देन आपको टाइप करना है कॉन्फ़िगर, देन आपको एक स्पेस देना है और टाइप करना है कॉन्फ़िगरेशन, देन आपको डॉट एक्स एम एल टाइप करना है। आप जैसे ही यहाँ पे एक्स एम एल को टाइप करके इंटर प्रेस करेंगे दोस्तों तो आपके सामने एक छोटी सी विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है, जिससे यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट का एक विंडो छोटा सा ओपन होगा। देन आपकी यहाँ पे इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा एम एस ऑफिस इंस्टॉल हो रहा है दोस्तों। तो हमें यहाँ पे थोड़ा वेट करना है और यहाँ पे दोस्तों जब तक हमारा यहाँ पे एम एस ऑफिस इंस्टॉल होता है तो आपको कोई भी एप्लीकेशन ओपन नहीं करना है, जिससे ये इंस्टॉलेशन इंटरप्ट हो सकता है। तो हमें यहाँ पे वेट करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक नोटिफिकेशन आ गया है इंस्टॉलेशन फिनिश का, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है you are all set, Office is installed now. तो अब दोस्तों हम यहाँ पे स्टार्ट मेन्यू को ओपन करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमारे एम एस ऑफिस के सारे एप्लीकेशन यहाँ पे आ चुके हैं। और यहाँ पे दोस्तों मैं एक्सेल को ओपन करके आपको दिखाता हूँ। तो मैंने इसे ओपन किया और अब मैं यहाँ पे ब्लैंक वर्कबुक को ओपन कर लूँगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये ओपन हो गया है। अब मैं फाइल मेन्यू में जाऊँगा और यहाँ से मैं अकाउंट में चला जाऊँगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि हमारे यहाँ पे प्रोडक्ट एक्टिवेटेड है और यहाँ पे लिखा हुआ है Microsoft Office L T S C professional plus 2021। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप सिंपल प्रोसेस को फॉलो करके अपने कंप्यूटर में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2021 को डाउनलोड और इंस्टॉल कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही यूजफुल वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ।